हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको class 12 geography practical book का chapter 3 आंकड़ों का आलेखी निरूपण के इम्पोर्टेंट प्रश्नों के बारे में बताऊंगा जो Practical Exam में पूछे जाते हैं। तो आइए देखते हैं Practical के लिए इम्पोर्टेंट और उपयोगी प्रश्न उत्तर। सबसे पहले आपके सामने जो प्रश्न है वो हम ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न है कि नीचे दिए गए चार विकल्प हैं, ऑप्शन है, उनमें से सही उत्तर को चुनना है कि जनसंख्या वितरण दर्शाया जाता है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी यानी गा, बिंदुकृत मानचित्रों द्वारा। यह आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन ग, ये सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनसंख्या की दशकीय वृद्धि को, दशकीय मतलब 10 साल में वृद्धि को सबसे अच्छा प्रदर्शित करने का जो तरीका है वह कौन सा है? रेखा ग्राफ, दंड आरेख, वृत्त आरेख या इनमें से कोई नहीं। तो सबसे बढ़िया जो तरीका है वो है आपका ऑप्शन का, यानी रेखा आरेख सही उत्तर है आपका। कौन सा है? रेखा ग्राफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि बहु आरेख की रचना प्रदर्शित करती है। बहु आरेख की रचना क्या प्रदर्शित करती है? तो बहु आरेख की रचना प्रदर्शित करती है वो है केवल एक चर, दो चरों से अधिक, केवल दो चर या उनमें से कोई नहीं। तो इसका आप सही उत्तर होगा ऑप्शन क, दो चरों से अधिक, ये आपका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा मानचित्र गतिदर्शी माना जाता है? बिंदुकृत मानचित्र, सम्मान रेखा मानचित्र, वर्णमापी मानचित्र या प्रवाह मान संचित्र। तो इसका ऑप्शन है आपका ग, प्रवाह सचित्र, ये वाला सही उत्तर है आपका। ये आपको यहाँ पर इसके उत्तर यहाँ दिए गए हैं, अगर कोई कन्फ्यूजन है तो आप यहाँ से देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब हम बात करते हैं शॉर्ट आंसर के बारे में जो 30 शब्दों में पूछा जाता है। तो सबसे पहला है कि थीमेटिक मानचित्र क्या है या किसे कहते हैं। तो थीमेटिक मानचित्र को विषयक यानी सब्जेक्टिव मानचित्र अथवा वितरण डिस्ट्रीब्यूशन मैप भी कहा जाता है। इसमें चुने क्षेत्र रीजन यानी क्षेत्र प्रदेश की विविधता व विशेषताओं को प्रदर्शित करने के लिए बिंदुकृत वर्णमापनी अथवा समान रेखा विधि का उपयोग करके मानचित्र तैयार किया जाते हैं। तो इसे क्या बोलते हैं? थीमेटिक मानचित्र कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आंकड़ों के प्रस्तुतिकरण के से आप क्या समझते हैं या इसका आपका क्या तात्पर्य है? आंकड़ों के प्रस्तुतिकरण से आप क्या समझते हैं, क्या मतलब है, क्या अभिप्राय है, इस तरह से पूछा जाता है। तो आंकड़ों के बेहतर प्रस्तुतिकरण यानी प्रेजेंटेशन के लिए तालिकाबद्ध में वर्गीकृत किया जाता है। तुलनात्मक अध्ययन कंपेरेटिव स्टडी हेतु इनको आरेखी व मानचित्रों द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। उपयुक्त निष्कर्ष निकालने हेतु इन्हें अनेक प्रकार के प्रक्रमण प्रोसेसिंग की मतलब आवश्यकता होती है, तब जाकर वे प्रेजेंटेशन के योग्य बन पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बहुदंड आरेख और यौगिक आरेख में क्या अंतर है? ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि बहुदंड आरेख और यौगिक आरेख में क्या अंतर है। तो बहुदंड आरेख में किसी घटक के विभिन्न तत्वों को समूह में एक साथ प्रदर्शित किया जाता है। जैसे भारत की कुल साक्षरता कितनी है, उसकी दर दशकीय वृद्धि को एक दंड आरेख द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। उसी के साथ स्त्री और मेल और फीमेल जो साक्षरता है, लिटरेसी है दर, वो भी अलग अलग दंडों के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। जबकि यौगिक दंड आरेख पर किसी घटक के विभिन्न तत्वों को एक ही दंड पर प्रदर्शित किया जाता है। जैसे भारत में विद्युत का कुल उत्पादन एक दंड आरेख या आयत पर दिखाया जाता है। उसी दंड पर तापीय विद्युत, जलीय विद्युत या नाभिकीय विद्युत के योगदान को उनकी मात्रा के अनुसार दिखाया जाता है। यह उत्पादन दिए गए वर्ष के अनुरूप प्रदर्शित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक बिंदुकृत मानचित्र की रचना के लिए क्या आवश्यकताएं हैं, कौन कौन सी आवश्यकताएं पड़ती हैं? तो एक बिंदुकृत मानचित्र के लिए किसी एक तत्व जैसे जनसंख्या या फसल आदि के वितरण को प्रदर्शित करने के लिए बनाए जाते हैं। ये एक बिंदु को मान मूल्य निर्धारित कर मापनी तय की जाती है। एक ही आकार या प्रकार के बिंदु पॉइंट वितरण के प्रतिरूप को प्रदर्शित करने के लिए चुने हुए रीजन या क्षेत्र पर अंकित किए जाते हैं, मार्क किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सममान रेखा मानचित्र क्या है या किसे कहते हैं? एक क्षेपक को किस प्रकार कार्यान्वित किया जाता है? तो मानचित्र पर किसी भौगोलिक ज्योग्राफिक लक्षण अथवा जलवायु क्लाइमेटिक जो फैक्टर होता है, तत्व होते हैं, जैसे ऊंचाई, टेम्परेचर, वायुदाब, वर्षा, लवणता के समान मानों वाले स्थानों को, क्या समान मान वाले स्थानों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा, एक इमेजिनरी लाइन होती है, को समान रेखा या आइसोप्लेथ कहते हैं। इनके विशेष उदाहरण है समोच्च रेखा, समताप रेखाएं, समदाब रेखाएं, आइसोबार, समवर्षा, आइसो ये सम समगंभीरता रेखाएं, समभूकंप रेखाएं, समलवणता रेखा और समदिक्पाती रेखाएं, सममेघ रेखाएं, ये इसके बहुत सारे एग्जाम्पल है। ये समान रेखाओं को आइसो लाइन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? समान रेखाओं को आइसो लाइन भी कहा जाता है। क्षेपक, क्षेपक क्या होता है? तो क्षेपक समान मानों के स्थानों को, क्षेपक समान मानों के स्थानों को मिलाने वाली समान रेखा का चित्रण ही क्षेपक कहलाता है। क्या है? समान मानों, समान वैल्यू वाले स्थानों को मिलाने वाली समान रेखाओं का चित्रण जो करते हैं उसे क्षेपक कहा जाता है। क्षेपक का उपयोग दो स्थानों के प्रेक्षित मानों के बीच मध्यमान प्राप्त करने के लिए किया जाता है। क्षेपक क्या करने के लिए एक विधि है, मेथड है या सूत्र है, उसे किस तरह से देखेंगे तो उसे हम इस फार्मूले की वजह से निकाल सकते हैं। समान रेखा बिंदु बराबर दो बिंदुओं के बीच की दूरी सेंटीमीटर में अपमान दो स्थानों के मानों के बीच में जो डिफरेंस होता है, अंतर होता है वो, और इनटू अंतराल जो डिफरेंस है उससे मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये समान रेखा बिंदु निकल आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक वर्णमापी मानचित्र को तैयार करने के लिए अनुसरण करने वाले महत्वपूर्ण चरणों की सचित्र व्याख्या कीजिए। यहाँ आपको डायग्राम के माध्यम से बताना होता है। पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो वर्णमात्री अथवा छाया विधि के द्वारा मानचित्र पर विभिन्न भौगोलिक तथ्यों की मात्रा, माप को रंगों के विभिन्न आभाओं या छायाओं के द्वारा एक तरह से प्रदर्शित किया जाता है कि अधिक मान के लिए गहरा, अधिक मान के लिए गहरा डार्क कलर में, उसके बाद के मानों के लिए क्रम से हल्के रंग, छायाओं, आभाओं का प्रयोग किया जाता है, शेडो का प्रयोग किया जाता है। इसे अंग्रेजी में कोरोप्लेथ कहा जाता है। वर्गमापी मानचित्र तैयार करने के लिए विभिन्न चरणों का अनुसरण करते हैं। इनमें एकत्रित आंकड़े को आरोही अथवा अवरोही यानी असेंडिंग और डिसेंडिंग क्रम में व्यवस्थित करना होता है। आंकड़ों को उनके पास अधिकतम मान की गणना करने, उनके अनुसार पांच अथवा उपयुक्त श्रेणियों में वर्गीकृत किया जाता है।
नेक्स्ट है कि जिन प्रशासकीय इकाइयों के आंकड़े एकत्रित किए जाते हैं उन्हें दर्शाने वाले क्षेत्रों को एक सुस्पष्ट मानचित्र प्राप्त करना होता है। उदाहरण तालिका दी गई है, इसमें साक्षरता दर 2001 के अनुसार बताया गया है। तो इसमें है कि जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, चंडीगढ़, उत्तराखंड, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान एक साक्षरता दर दी गई है। और दूसरा है पहला साक्षरता दर का वास्तविक आंकड़ा है यहाँ पर, और यहाँ इसे बढ़ते हुए क्रम में मतलब असेंडिंग ऑर्डर में दर्शाया गया है। तो इस तरह से आप इस तालिका के माध्यम से ये जो दिए गए हैं इनके डाटा निकाल सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसी तरह से मानचित्र में उत्तराखंड एवं पांडिचेरी का भी नाम जाना जा सकता है। इस मानचित्र में उत्तराखंड और पांडिचेरी इसका भी नाम जाना जा सकता है कि कहाँ पर उत्तराखंड है और कहाँ पांडिचेरी है, इस तरह से। अब आगे एक क्वेश्चन और है, उसको और देख लेते हैं कि आंकड़ों को वृत्त आरेख की सहायता से प्रदर्शित करने के लिए जो महत्वपूर्ण चरण है उसकी क्या विवेचना कीजिए, कैसे करते हैं। तो वृत्त आरेख आंकड़ों को प्रदर्शित करने की एक उपयोगी विधि है। इसमें दिए गए विभिन्न चरों माने मानव को आंकड़ों के कुल मूल्य को एक वृत्त जो कि 360 डिग्री का होता है के अंदर दर्शाया जाता है। एक चर के आंकड़ों को 360 डिग्री के परिप्रेक्ष्य में कितने अंश में प्रदर्शित करना है इसको इस सूत्र के द्वारा निकाला जाता है। क्या करते हैं, दिए गए चर का मान अपमान कुल चरों का मान इंटू तीन सौ साठ। तो यह इसका जो सूत्र है ये यह है, इससे निकाला जा सकता है। अब बात करते हैं कि वृत्त में प्रत्येक चर का अंश भाग निर्धारित होने पर विभिन्न आभाओं छायाओं द्वारा अलग अलग क्या होता है, विभिन्न छायाओं या आभाओं द्वारा अलग अलग दर्शाते हैं इसको। किसी आभा या छाया शैडो में किस चर या लक्षण को प्रदर्शित किया गया है इससे संबंधित एक सांकेतिक इंडिकेशन सूचक बनाना आवश्यक है। उदाहरण के लिए भारत में भूमि उपयोग संबंधी आंकड़े तालिका में दर्शाए गए हैं, उनके माध्यम से आप समझ सकते हैं। तो देखते हैं तालिका में क्या दिया गया है। तो तालिका में दिया गया है कि शुद्ध निवल बोया गया जो टोटल एरिया है वो कौन सा है, बोया गया क्षेत्र। उसके बाद में वन है, कृषि के लिए अप्राप्त भूमि है, परती भूमि है, चारागाह और पेड़ है, कृषि योग्य बंजर भूमि है। इसको 1950 और 51 के परसेंटेज और 1998 और 2001 के रूप में दर्शाया गया है। और यहाँ ये संकेत दिए गए हैं, छाया संकेत है यहाँ पर इस तरह का कि शुद्ध निवल बोया गया क्षेत्र यह है, वन का अगर है तो हम इस तरह से दर्शाएंगे वनों को। कृषि के लिए इसके दर्शाएंगे, प्रतिभूमि है तो उसको इस डाई इस सांकेतिक मान से दर्शाएंगे, चारागृह और पेड़ों को इस तरह से। तो ये संकेत दिए गए हैं। अब हम जो डायग्राम है उसको देख लेते हैं। तो डायग्राम, ये डायग्राम है, इसमें ये ये क्या है, कृषि के लिए अपर्याप्त भूमि, ये वाला, और इधर जो ये दिया गया है लाइनिंग वाला, ये लाइनिंग वाला दिया गया है ये वाला, तो ये है कृषि योग्य बंजर भूमि। इस तरह से आपके Practical Exam में प्रश्न पूछे जाते हैं। ये chapter 3 के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न थे जो आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे। आशा है आपको ये सभी क्वेश्चन आंसर समझ में आ गए होंगे। मैं आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ। Have a nice day. Thank you.